नमस्कार नन्य दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका किट्स टाइम में आपका अपना शो जहां होती है धेर सारी मस्ती बढ़ता है आपका नौलेज और हम सब मिलकर लड़ते हैं कोरोना से वो भी खेल खेल में वैसे खेल हमारी जिंदगी में एक नई उर्जा नई एन सोचिए अगर आपको खेलने को ना मिले तो आपको कैसा लगेगा आप सभी बच्चे लॉक्डाउन में घर पर बड़ी ही बाहदुरी से कोरोना से फाइट कर रहे हैं और बड़े दिल्चस्प खेल भी खेल रहे हैं तो आज की हमारी जो मेहमान है वो भी आपको कुछ ऐसे आज मैं बच्चों के साथ कुछ खेल खेलूंगी खुब सारे खेल लेके आई हूँ मुझे आशा है कि इन्हें पसंद आएंगे तो बच्चो इससे पहले कि हम उशा जी के पिटारे में से आपके लिए बहुत सुंदर सुंदर और दिल्चस्प खेल निकाले सबसे पहले आ तो चोटे चोटे बच्चे अपने घर के भीतर ही बड़े दिल्चस्प गेम खेल रहे हैं और आप आम शूर कि आपके पास भी ऐसे ही कुछ दिल्चस्प गेम सोंगे और हुमारी महमान भी आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले किट्स टाइम में बारी है आज के सवाल की आज का सवाल जो सबसे पहले आपके लिए आ रहा है वो है भारत का राश्ट्रिय खेल कौन सा है भारत का राश्ट्रिय खेल कौन सा है आपके विकल्प हैं A. हौकी, B. कुरुकेट, C. कबड़ी या D. फुटबॉल मुझे मालूम है कि जट से आप इसका आंसुर देंगे औ आपके कौल्स हम तक पहुच जाने चाहिए और जल्द जल्द हमें कौल कीजिए इन सवालों का जवाब दीजिए और तो लॉक्टाउन में बच्चे घर पर बड़े मज़दार खेल खेल रहे हैं और उनकी जो एंट्रीज है वो हम तक आई हैं वो वीडियो उन्होंने हम त तीन चार इन नंबर्स पर आपको सवाल का जवाब देना है कॉल करके हमें आपकी आवाज का इंतिजार है पहला सवाल था कि भारत का राश्य खेल कौन सा है तो इस सवाल का जल्दी से जवाब दीजिए और चलिए अब खोलते हैं भानुमतिका पिटारा जी हां उशा ग्लोब है जैसे ग्लोब में खुब सारे देशों के नाम है जो बच्चों को अधिकतर याद नी रहते तो घर में सब बैठ जाए परिवार के सारे लोग बैठे और ये एक तरफ से खिला जाए जैसे बॉल खेलते हैं और जहां पर भी आपकी राइट हैंड का थम जो है जो और मैं बताओ मैं जब छोटी थी और बस में हम लोग ट्रावल करते थे मैं कोलकाता में थी और फिर भी हम लोग बस में खड़े होके बड़े अच्छे इंट्रेस्टिंग गेम खेलते थे उसमें से एक ही है जो हमने बटन को पिरो लिया है धागे में धागे में इसको पिर इस तरह से, बहुत ही दिल्चस्ट है यह, उसके बाद समनेजे, अब दूसरे की गेम है, वो कितना दे जाती, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सबसे बात है कि इसमें कोई बड़ा सामान भी आपको नहीं चाहिए, और उसके बाद next step देखेंगे, एक, दो, चालेंज आगे, ऐसे, फिर उसके एक, और यह उचाल के भी, तो यह बहुत मज़िदार था, हम लोग के समय, हम लोग बस में चलते हुए ऐसे, खेलते थे, बड़ा मज़ा आता था, और एक यह है, estimation game, जिसमें यह वाले दाने कितने होंगे, और यह राजमा के दाने कितने होंगे, य यह डीटेल में थोड़ा आप से जानेंगी उचाजी, लेकिन हमारे एक नन्य कॉलर का फोन आ गया है, सवाल का जवाब देने के लिए, शौरे त्यागी है हमारे साथ, और सवाल का जवाब देंगे, जी शौरे, आप हौकी थे खेलते हैं यह अच्छा आपको पसंद से जादा को होकी पसंद से पर कोई बात नहीं, होकी हमारा राश्प्रिये खेला है, यह बिल्कुल सही जवाब है शौरे बहुत बढ़ाई आपको, आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है तो बच्चों के पास नॉलेज का अथा भंडार है, ग्यान का अथा भंडार है और वो हमसे साजा भी करते हैं, अगला सवाल भी आप तक पहुचाएंगे, लेकिन फिर से लोटते हैं उन खेलों की तरफ, जो आपके माता पिता भी अपने बच्चों में खेला करते थे, लेकि तो बच्चे आज कल घर पर महाभारत और रामायन खूब दिल्चस्पी से देख रहे हैं, उससे ही जुड़ा हुआ सवाल है, और नंबर भी आपके लिए एक बार फिर से हम बता देते हैं, एक आज शून्य शून्य एक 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 दो तीन चार, इस नंबर पर आपको कॉल करना है, और जट से इस सवाल का जवाब दे देना है, कि महाभारत में पांडवो और कौरोवो ने कौन सा खेल खेला था, और ये खेल भी बड़ा दिल्चस्प था, इस खेल का रूप भी बदला, महाभारत में, किसने जीत हासिल की थी, यह अपने आप में बड़ी दिल्च कहानी है, तो उशा जी, बड़ा लोगप्रिय हुआ था उस वक्ते खेल, उसका हम जवाब देंगे, लेकिन ऐसे ही अनोके खेल और भी है आपके बास, शत्रंज मैं भी खेला करती थी, मैं बहुत अच्छी थी, लेकिन मैं हमेशे अपने भाई से जरूर हार जाती थी, आज आज भी मलाल है, आज भी मैठेगा तो वही हरा देता, तो कौन सा खेल था इसमे आप जीतनी थी, हम ये सब गेप खेलते थे, बड़े मज़दार होते ही, आप अराम से घंटों लगा सकते हैं, ये घर घर खेल होता है, जिसमें हम डॉट्स जाइन करते जाते थे और इस तर ये वाला भी अच्छा है, जो गेम मैंने आपको बताया कि ये गेम में, आप नंबर बताएंगे और बोलेंगे कि आपको पहले ये पताता है कि आपको कौन सा रंग पसंद है, गुलाबी, लाल, पीला या दूसरा, बताएं, लाल, लाल, इसमें मेरे पास है 7 और 8 नंबर, आपको कौन सा नंबर चाही है, 7, 7, भया, आपको आज एक कहानी सुनाने वाले है, तो मैं आपका फॉर्चुन बताती हूँ, ये बहुत दिल्चस्प है, ये जानना भी दिल्चस्प होगा कि इसको कैसे बनाएंगे, लेकिन वो बात में, इसके लावा ये बड़ी दिल्च लॉक्डाउन में फैमिली पूरी परिवार मिलकर बैटकर ये गेम खेल सकते हैं, ये तो खासियत है कि इसमें कुछ लगते ही लागत ही नहीं, और खूब मजे से सारा सारा दिन लगा सकते हैं, अब ये देखें, ये गेम है, हमने नंबर लिख लिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, लिख लिए, उसके बाद आप समय लिजे, मैंने आपको बोला, यहां से 10 से, अब आप एक तक जाईए, आप यहां पहुच जाते हैं, उसके बाद मैं बोलूँगे, आप 8 पे आ जाए, अब जब आपने गुमाया, अच्छा, एक नंबर दुबारा क्रॉस नी होना चाहिए और वहां आप फर्जाते हैं, तो बड़ी मज़दार गेम है, यह भी हम लोग खेला करते थे, बड़ी इंट्रेस्टिंगली हम लोगों ने यह सब गेम बहुत खेली है, और एक बहुत ही मस्त गेम है, आपके पिटारे में तो काफी सारे गेम्स हैं, तो उशा जी के पिटा पर डाल लेते हैं, लॉकडाउन के दौरान कैसे हमारे नौनी हाल भी, कौरिना के खिलाफ अपने अनोखी अंदाज में लडाई लड़ रहे हैं, इसको लेकर भी मारे पास बड़ी संख्या में निराले वीडियोज आए हैं, आईए कुछ ऐसे ही चुनिंदा वीडियोज प लड़ी subscribe ।े शुथ कुछ ऌटन한गे खिलाए, दोजाऊ हैं, इसको पिलाए, दोजाए, और जोजाए, आची अपने लड़ी संख्या Livinga прошл — ए only one, two, three and four. what is this? पहनत Sachई रुट अचजड़ साόल को अदों, you इppen कर लीका सान望 को黄 म diagnosis एक बसल्साल को आल को तो कीम घुघक्थ है सुष्ष्ष्य के तो को सुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् श्हुछरे चे को बाब को इ को सब्सक्राद चुछरऌ पर चांघ परखेसे लड़ सोकी लजुन पर उदा AND क्यमता एफेसे नगैँ का लग, तो नन्य खिलाडियो आपको सलाम बड़े ही दिल्चस्प मज़ेदार खेला आप घर पर बैट कर खेल रहे हैं और लग नहीं रहा है कि आप बिलकुल भी बोर हो रहे हैं आपके इन आइडियास से हमको भी आइडियास मिले हैं लॉकडाउन में हम भी अपने समय का कैसे बहतर इस्तमाल कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं उस सवाल की जो थोड़ी देर पहले हमने आपसे पूछा था कि महाभारत में कौरव और पांडवो ने मिलकर कौन सा खेल खेला था आपके ऑप्शन्स थे चौसर, बीशत्रन, सी कुष्टी और डी निशाने बाजी हमारे साथ एक कॉलर जुड़ गये हैं उनका नाम में आपको सी बी शर्मा हमारे साथ जुड़े हैं और उनके पास सही जवाब है इस सवाल का, बहुत बहुत स्वागत है आपका, बताईए चौसर खेला था हूँ नो चौसर बिल्कुल सही जवाब है, आपने बिल्कुल राइट आंसर दिया है, आप महाभारत देखने हैं इन दिनो हाँ, मैं महाभारत देखती हूँ अच्छा, आपने कभी मतलब खेल ये चौसर से मिलता जुलता एक और खेल होता है, जो इन दिनो बहुत लोकुप्री आप खेलते हैं वो, पता है कौन सा गेम है लूडो लूडो, शत्रन, ये सब उसी के बदले हुए रूप है, बहुत बहुत शुप्रिया आपका जवाब के लिए एक दम सही आंसर दिया है आपने तो एक और बात बताईए मुझे, महाभारत में कौन सा किर्दार है, जो आपको सब से ज्यादा पसंद है श्री कृष्ण ये सवाल भी हमारे पास है, हम पूछेंगे थोड़ी देर में आपसे और आप इसी तरह हमें कॉल करते रही है, आपकी कॉल का हमें इंतजार रहता है तो हमारी जो आज की महमान आई है, वो भी अपने जोले से बड़े ही दिल्चस्प खेल आपके लिए निकाल रही है, उशा चाबडा है हमारे साथ उशा जी, आप कुछ ऐसे खेल जो बच्चे शब्दों के जरीए खेल सकते हैं और उनका जो वोकेबलरी है, शब्द कोश है, वो भी भड़ सकता है इस तरह का खेल है, आप इस तरह से एक वर्ग पहली मना सकते हैं, इसमें खुब अपनी मर्जी से कोई भी अक्षर लिख दीजिए या कुछ शब्दों को अपने दिमाग में रख लीजिए और यहां डाल दिया आपने और इसके बाद अपने फ्रेंड्स को बोलिए, फाइ कितने शब बनाएंगे, हर एको दे दो यही वाला, और मम्मी, पापा, भीया, सब लोग बैट जाएंगे और देखिए आपके घर में कितने कितने शब्द निकल के आते हैं, जो वर्ग गेम्स होते हैं, जो शब्दों से जुड़े होते हैं, उससे क्या दिमाग पर भी जाती हैं, तो यह बहुत ही अच्छा गेम है, इसे तरह टंग ट्रिस्टर है, जो मैं आप से पूछना चाहूंगे, आप जड़ा बोल के दिखाएंगे, कच्छा पापड, पक्का पापड, पक्का पापड, और ऐसे थोड़ी, और तेजी से, चलिए, मैं अपने ही मन्ने, जो हमारे कॉलर्स हैं, उनसे कहती हूं कि आपके लिए एक छोटा सा टंग ट्रिस्टर है, कि कच्छा पापड, पक्का पापड, अगर आप हमें बोल के सुनाएंगे, उसके अलावा आपके लिए एक सवाल भी है, मैंने आप से कहा था ना, कि श्री कृष्णी से जुड़ा बड़ा आसान सा सवाल है, लेकिन हमें इंदिजार रहेगा आपके जवाब का, और वो जवाब आप हमें देंगे इस नंबर पर, 1800111234, तो जल्दी से इस आसान से सवाल का जवाब हमें भेज दीजिए, और और भी सवाल है, लेकिन उनपर आएंगे, लेकिन फिर से जो उशा जी हमसे पूछ रही है और उशा जी के खजाने से बहुत सारे गेम्स आपके लिए निकल कर आ रहे हैं उशा जी तो टंग दुस्टर के आप बात कर रही थी घर में बैट कर लॉक्डाउन में बच्चे बड़े सभी आपस में खेल सकते हैं दिखी इसमें एक और है पीतल के पतीले में पपीते पीले पीले पीतल के पतीले में पपीते पीले पीले जरा बोल के दिखाएं पीतल के पतीले में पपीते पीले पीले मेरी जुबान के अच्छी खासी एक्सराइज आप कर रही है जितने लोग अगर जितना ज्यादा यह टंग टुस्टर करते है उनके बोलने की क्षमता बढ़ती है और वो रीड भी अच्छा कर पाते हैं ये बहुत दिल्चस्पे बहुत अच्छी बात है अब एक पहली हो जाए एक पहली है तीन पैर की चमपा रानी उशा जी आपकी पहली से पहले हमारे एक कॉलर है और हमारे सवाल का जवाब देना चाहिए आयाना हमारे साथ जुड़ी है और हमारे सवाल का जवाब देना चाहिए जी बताई आयाना क्या सही आंसर है जो हमने आपसे पूछा था उसका बी लकडी जी लकडी बी लकडी बिलकुल सही जवाब दिया है अच्छा पूछा था मैं तो नहीं बोल पाइं के अपको फाइब तइमस जल्डी जल्दी बोलना क्या आप बोल सक्ती है थोड़ा सा यहां पर टंग तीस्ट हो गया आपका पक्का पापर ने आयाना भाध। शुक्रिया आपका सवाल का जवाब बिल्कुल सही था बहुत बहुत शुक्रिया पाडिस्पेट करने के लिए तो उशा जी अगले सवाल का भी हम यहाँ पर जिक्र कर लेते हैं तब आप तक जाएंगे कि एक खिलाडी है बड़ी महान हमारे देश की मिताली राज उनका नाम है वो कौन सा खेल खेलती हैं मिताली राज कौन सा खेल खेलती हैं तो मिताली राज अगर बच्चो आपने ने देखा हैं खेलती हुए तो आप जरूर इसका जवाब हमें दे पाएंगे और हमारा नमबर तो आपको यादी है एक आठ शून्य शून्य एक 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 दो तीन चार इस नमबर पर फटा फट इस सवाल का जवाब हमें सुना दीजिए तो उशा जी आप बता रही हैं थी पहलियों की बात कर रही हैं तो आप बताएं जरा बूजो भाईया एक पहली जब काटो तो नहीं नवेली यह थोड़ा मुश्किल हो गया नहीं नहीं बहुत आसान है रोज हम यूज करते हैं घरों में आम दिखाई देती है मैं इतना हिंट भी दे दिया है फिर से एक बाई बोल जेती हो भूजो भाईया एक पहली जब काटो तो नहीं नवेली नाखून नेल्स हो सकती है बता जी हाँ पैंसिल यह तो बहुत दिल्चास हो आसान है जब काटो तो नहीं नवेली निकल के आती है नाखून लेकिन समय लेते है थोड़ा सा यह तो तुरन निकल करता है बच्चे खुद भी पाहलिया बना सकते बिल्कूल यही तो तभी तो मैं यह लाई हूं पिटारे में क्योंकि यह ऐसी चीज़ है जो आप घर बैठे अराम से बना सकते हैं समझ लेजे आपनी इसी पैंसिल पर कुछ और बना रहा है आपने अपने भाई को बला तुम भी बनाओ अपने मम्मी को बला आप भी बनाएगे और देखेंगे तीनों बहुत बढ़िया बना के ले थोड़ी सी मैं पहले इनको रीडिंग करना सिखाऊंगी कई बार मैंने देखा बच्चे जब रीड करते हैं ना तो उनमें उतना आनन्द नहीं आ पाता मैं छोटी सी एक कहानी मज़ेदार पढ़ती हूँ इसमाईल सर पर पैर रख कर भागा ऐसा भागा ऐसा भागा कि सड़क पर एक ने पूछा क्या हुआ भूत देख लिया क्या नहीं बोलकर इसमाईल भागा दूसरे ने पूछा क्या हुआ पुलिस पीछे पड़ी है क्या नहीं बोलकर इसमाईल भागा तीसरे ने पूछा र किसी का पीचा कर रहे हो क्या नहीं बोल कर इसमाइल भागा और पेड़ पर चड़ गया सब ने पूछा क्या हुआ इसमाइल पेड़ पर से चिलाया घर पर करेली की सबजी बनी है me तो बच्चों जब आप ईस्वक्रेशब पढ़ने दाले उसमें यह ऊश्या जिपतारी है और इस पीच हमारे मारे साथ जुड़ गया है आदित्या आपका बहुत बहुत स्वागत है तो आपको क्या सवाल का जवाब पता है जो इन आप पिर भूल सही जवाब दिया है आपने कि मिताली राज जो है वो क्रिकेट खेलती है आपने मिताली राज को खेलते हुए देखा है लूडो बिलकुल आजकल बच्चे घर पर लूडो खेल रहे हैं और बड़ा मज़ा आ रहा है उशा जी बच्चों को इस खेल में लूडो में ऐसी कुछ और खेल हो सकते हैं क्या बच्चे खेल सकते हैं और बिजी रह सकते हैं मुझे लगता है यह खेल तो अच्छे है ही लेकिन थोड़े से ऐसे खेल भी खेल लिए जा सकते हैं जैसे किसी भी जानवर के बारे में आप ऐसे कुछ भी कट-आउट्स बना सकते हैं और आपस में बातचीत करा सकते हैं क्या भाई, क्या बात है? अरे क्या बताएं यहाँ पर तो अब आजकल कोई अनुष्य दिखाई ही नहीं देना सब कहाँ चले गए हाँ मैं देख रहा हूँ सारी जनता सो रही है क्या अरे नहीं भाई नया कुछ आया है कोरोना नाम है उसका हाँ हम सब की तो मौज बनी हुई है आप मैगजीन की और कुछ और चीज़ों की भी बात कर रहे हैं देखी इस तरह से मेरे पास एक किताब है यह है आदिल के जूते इसमें मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से हम क्यारेक्टर्स की रीड करते हैं जैसे अभी पहले हमने एक ही बच्ची का हमने अब आगे देखें वह कहता है कि इसके पास जूते हैं पुराने तो सब लोग इसको लगता है इन्हें पहनने में कितना आराम है वह कहता है और इतने सालों से यह मेरे साथ हैं पर औरूरू को इसा नहीं लगता था, कोई इतने पुराने घिसे जूते कैसे पहन सकता है, वे सूचते, इन्हें तो कोई फेक दे बस, समोसे बेचने वाली साधिया ने कहा, इन्हें तो कोई गार आए बस, पकोड़े बेचने वाली प्रियारे, अब आप लोग घर पर भी ऐसा कर सकते, प्रिबुक का रूप देना है, तो आप देखिए, बच्चे ने कितना सुन्दर यहाँ पर ऐसे बनाया है, यह मेरे ही स्टुडेंट्स हैं जिन्हों ने बनाया, इसी तरह से यह पुरानी मैगजिन होती हैं, उसमें से आपने सिलेक्ट कर लिया, यह आपके पास आपका तर रंग, यह देख रहे हैं आप, तो इस तरह से हम उसमें से कई चीजें और अगर क्लास के सारे बच्चे लॉक्डाउन में इस तरह का कुछ काम कर ले, तो बस स्कूल खुलते ही एक दूसरे से एक्सचेंज करिए, आपकी लाइबरी अपने सामने तयार है, आप यह देखे क आजमाएंगे और सीखेंगे भी और बोर नहीं होंगे सबसे जादा लॉक्डाउन में इस में, मुझे बहुत खुशी होगी अगर इन में से भी कुछ अगर ले लिया बच्चों ने, अब जैसे न्यूस पेपर है, इन दिनों न्यूस पेपर पुरारे पढ़े हैं, मैगज किट्स टाइम में आने के लिए इतनी अच्छी अच्छी बात हैं हमसे साजा करने के लिए, तो बच्चों कल किट्स टाइम में आपको एक पपेच्छो यानि कट पुतली के खेल के जरीए एक बड़ी दिल्चस्प कहानी सुनाई जाएगी, कि कैसे एक राजा कोरोना को हरा करता है, आप ही अगर कोरोना को हराने के लिए कोई खिलोना बना रहे हैं, कोई क्रियेटिव चीज जो इस वक्त आपको हिम्मत दे रही है, तो आप हमसे साजा करिए, कैसे फाइट करेंगे आप कोरोना से, हमें अपने वीडियो बेजिए, हमारा पता है, contest ddnews at gmail.com पर आ कोशिश करिए कि कल दिन में 12 बजे तक आप इस बारे में tweet या email कर दें, आज के इस कारिक्रम में बस इतना ही, लेकिन चलते चलते छोड़े जाते हैं बच्चों के संदेश के साथ, आप देखी के बच्चे कैसे, आपने गीत के जरिये लोगों को जाग रुक कर रहे हैं, आ आप आप, आप आप आप, आप आप, आप आप, आप आप, आप, आप आप, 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 अपने आख, नाख और मूर को हाथ से नहीं चुना चलिए और अपने हाथों को सावना पानी से कम से कम 20 सेंड तक दोना चलिए अपने घर पे रहें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, अपनी हाबीस फॉलो करें, जैसे पौधों गाये अपनी बालकनी में, खुद की और पौधों की देख़ान करें, स्वस्त रहें और घर पे करोना को हराएं आप अपनी घर की सरक्षा में अपनी हाबीस उन्जोई कर सकते हैं, जैसे कि मैं अपनी गार्णिंग उन्जोई करती हूँ, इसकी साथ आपका समय भी अच्छा भी दिवा, साथ में आप करोना वारस के जंग भी लड़ सकते हैं हमारे सारे सरक्षा कर्मी अपनी जैन की परवा ना करते हुए पेनाग रहते हैं, तो ये एक हमारे छोटी से कोशिश सभी सरक्षा कर्मियों को समर्पे थे सब कट की इस मांगडी में हमें नहीं घबराना हैं, लोकडाउन है तेश में तब बाहरी में ही जाना है, मोदी धी की इस अपील को निष्यत हमें निभाना है During this lockdown period, I am getting used to the new normal by getting myself engaged in all my activities like online studies, music practice, art कड़ बकड़ तंबेगो अस्टीन नपैंग पूरे सो सो में लग अठा का चोरिकर के भागा जब भी भाज जाए मास्पैंग का जाए कोई भी भाज मुझाओ, मैं भी ने जा रहू, मिलमानों भी ने जा रहे अगर कोई इंपोसंत का है, तो मास्पैंग के जाना चाहिए, हैंग लाज किसी को तुछ करते हैं, तो उस्ते हैं, हैंग सनुताज करना चाहिए COVID-19, a scary man, but a horrible reality. The entire globe is helpless in these trying times. But our doctors, the saviors of mankind, are helping us to their best to get over this dreading disaster. अपने घरों से बिलकुल ना बहाँ जाए और अगर कुछ दरूरी का हो, तो मास्ट लगा के जाए Be ready to fight coronavirus, avoid touching your eyes, nose and more with your unclean hands. The terrible tangible things, but I keep the space, cover my face, wash my hands and sing. झाल